नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम लोग बात करने वाले हैं बल्ड की मसुहूर अभिनेतरी जया बच्चन जी की और दोस्तों आज है जया बच्चन जी की जनम दिन और आज वे 73 साल की हो गई है तो आज हम लोग जया बच्चन जी की जनम दिन इस पेशल में जया बच्चन जी की बायोग्राफिक के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टाट करते हैं प्रिम जगत में अपनी ससक्त पहचान बनाने वाली जया बच्चन का जनम 9 अप्रेल 1948 को जबलपूर में मसुहूर लेखा का तरूर कुमार भादूरी के घर में हुआ था जया बच्चन जी का वास्तविक नाम जया भादूरी था और जया बच्चन ने भुपाल के सेंट जोसेप कानवेंट स्कूल से अपनी सिख्चा प्राप्त की थी हायर सेकेंडरी पास करने के बाद जया जी ने पूने के फिलिम एंस्टिटूट में प्रवेश कर लिया था लेकिन इससे पहले ही जया जी को महाज 15 साल की उम्र में साल 1963 में आई सतजीतरी की बंगॉली फिलिम महानगर में अभिनाय करने का मौका मिला इस फिल्म में जया जी एक सहायक भुमिका में थी और इसके बाद सत्यजीत रेसे ही प्रेडा लेकर जया जी ने पुने फिल्म एंस्टिटूट में दाखला ले लिया इसी दोरान उन्हें फिल्म गुड़ी में भी अभिनाय करने का मौकव मिला और मुख्य भूमिका के रुप में गुड़ी जया जी की पहली फिल्म थी साल 1971 में रिलिज हुई इस फिल्म का निर्देशन रिसिकेस मुखरजी ने किया था और इस फिल्म में उनके साध धर्मिंद्र और उपल दत थे इस फिल्म में जया जी के अभिनाय को न सिर्फ पसंद किया गया बलकि इस फिल्म के लिए जया जी को फिल्म फ्यार के बेस्ट एक्टरेस अवार्ड के लिए भी नामीत किया गया इस दोरान इसके बाद जया जी ने पीछे मुड़ कर नहीं देखा और उन्हें एक के बाद एक कई फिल्मों के आफर भी मिलने लगे साल 1972 में आई प्रकास वर्मा की फिल्म बंसी बिर्जु में जया जी को अमिताब बचन के साथ काम करने का मुका मिला और इस फिल्म के सेट पर जया जी की दोस्ती अमिताब बचन से हो गई साल 1972 में फिल्म एक नजर के सेट पर दोनों की नजदिक्यां बढने लगी और साल 1973 में फिल्म जंजिर के सेट पर यह दोस्ती प्यार में पतल गई यह फिल्म सुपर हीट हुई और फिल्म के हीट होने का जस्न मनाने अमिताब बचन और जया विदेश जाना चाहते थे लेकिन जब हरीवान सराइब बचन को यह पता लगा तो उन्होंने अमिताब बचन सहाब से साब सब्दों में कह दिया कि अगर जया जी को विदेश ले जाना चाहते हो तो उससे पहले तुम्हें उससे साधी करनी पड़ेगी जिसके बाद दोनों परिवारों की मजूदगी में दोनों ने 3 जून 1970 को साधी कर ली और जया बच्चन और अमिताब बच्चन के दो बच्चे स्विता बच्चन और अभिसेख बच्चन हैं साधी और बच्चे होने के बाद भी जया जीने अपना फिल्मी सफर जारी रखा और सतर के दसक में जया बच्चन सिर्ष अभिनित्रियों में थी जया बचन की प्रमुग फिल्मों में बावरची, परिचाय, पिया का घायर, सोर, अभिमान, चुपके-चुपके इसके साथ ही दोस्तों और असे बहुं सारे फिल्म हैं जिनमें इन्होंने काम किया जैसे जया बच्चन जी को अपने पूरे फिल्मे केरियर में सरवस्रेष्ट अभिनेतरी के साथ ही फिल्म फियार लाइप टेम अश्यूमेंट अवार से समानित किया गया और साल 1992 में भारा सरकार ने फिल्म में उनके साराहनिया युगदान के लिए पद मस्री से समानित किया और फिल्मों के अलावा जया जी राजनिती में भी सक दिये हैं उन्होंने साल 2004 में राजनिती में कदम रखा और समाजवादी पार्टी में सामिल हो गई वरतमान में वह राजसभा की संसद है और जैबचन जी काफी समय से फिल्मों से दुर है लेकिन आज भी उनके चाहने वालों की संख्याल लाखों में है और दोस्तों आज है जैबचन जी की जनम दिन और आज वे 73 साल की हो गई है तो हम लोगों के तरफ से जैबचन जी को जन तो प्लीज दोस्तो हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब कीज़ेगा और वीडियो को अभी तक लाइक इनके हैं तो लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा थांची दोस्तो हमारी वीडियो वाचिंग करने के लिए